Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे Sentences बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे बस बहुत हुआ, अब मैं एक शब्द नहीं सुनूंगा। बस बहुत हुआ, अब तुम जाओ यहाँ से। बस बहुत हुआ, अब पढ़ने बैठो। बस बहुत हुआ, अब मैं उससे बात नहीं करूँगी। ऐसे हिंदी के Sentences जिनकी स्टार्टिंग हम करते हैं या जिनमें हम बोलते हैं बस बहुत हुआ, इनको english में बोलने के लिए इनफ इज़ इनफ का यूज़ होता है। इनफ इज़ इनफ का मतलब होता है बस बहुत हुआ। आइए इसको लेकर Sentences बनाने का रूल देखते हैं। इसके रूल में सबसे पहले इनफ इज़ इनफ आता है और उसके बाद हमारा कंप्लीट सेंटेंस आ जाता है जिसमें हमारे सेंटेंस का मेन पार्ट होता है और जो कि किसी भी टेंस में हो सकता है। लिख रहे हैं तो ध्यान रखेंगे कि इनफ इज़ इनफ के बाद पहले कॉमा लगाएंगे और उसके बाद अपना कंप्लीट सेंटेंस लिखेंगे। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। बस बहुत हुआ, अब मैं एक शब्द नहीं सुनूंगा। Enough is enough, I won't hear a word now. Enough is enough, I won't hear a word now. इस सेंटेंस पे देखिए रूल के अकॉर्डिंग हमने स्टार्टिंग की है इनफ इज़ इनफ से, जिसका मतलब है बस बहुत हुआ, और इसके बाद हमारे सेंटेंस का जो मेन पार्ट है अब मैं एक शब्द नहीं सुनूंगा, इसकी english ट्रांसलेशन आ गई है I won't hear a word now और हमारा सेंटेंस कंप्लीट हो गया है। बस बहुत हुआ, अब तुम जाओ यहाँ से। Enough is enough, now you go from here. Enough is enough, now you go from here. बस बहुत हुआ, अब पढ़ने बैठो। Enough is enough, now sit down to study. Enough is enough, now sit down to study. बस बहुत हुआ, अब मैं उससे बात नहीं करूँगी। Enough is enough, I won't talk to him now. Enough is enough, I won't talk to him now. बस बहुत हुआ, अब घर चलो। Enough is enough, now let's go home. Enough is enough, now let's go home. बस बहुत हुआ, अब अपना काम करो। Enough is enough, now do your work. Enough is enough, now do your work. बस बहुत हुआ, अब मैं तुम्हें और कुछ नहीं बताऊंगा। Enough is enough, now I won't tell you anything. Enough is enough, now I won't tell you anything. बस बहुत हुआ, अब सीधे सोने जाओ। Enough is enough, now go to sleep straight away. Enough is enough, now go to sleep straight away. बस बहुत हुआ, तुम्हें अपने भाई से ऐसे बात नहीं करनी चाहिए। Enough is enough, you should not talk to your brother like that. Enough is enough, you should not talk to your brother like that. अब एक सेंटेंस आपके लिए, बस बहुत हुआ, अब अपने कमरे में जाओ। इसको हम english में कैसे बोलेंगे ये आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।